अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता जो कि हम आलू और मटर से बनाएंगे। मैंने तीन आलू लिए थे और थोड़े मटर लिए हैं, इन दोनों को मैंने बॉईल कर लिया है। अब हम इसको मैश कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि अच्छी तरह से मैश हो जाए। आप इसको मैशर से मैश कर लें, नहीं तो हाथों की मदद से भी कर सकते हैं। आलू को बस हमने इतना ही मैश करना है। मैंने ये देखिएगा कर लिए है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे पाउडर मसाले, जिसमें मैंने लिए हैं वन टीस्पून के उतना कुटा हुआ धनिया लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे red chilli flakes, one teaspoon red chilli flakes लिया है। थोड़ा सा हमने इसके अंदर नमक डालना है, हाफ़ टी स्पून के उतना, और क्वार्टर टी स्पून हमने इसके अंदर चाट मसाला ऐड किया है। Half teaspoon red chilli powder add किया है इसके अंदर। थोड़ी सी कलो, थोड़ा सा अजवाइन डाला है, अजवाइन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसको ज़रूर ऐड करिएगा। और हाफ़ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर भी ऐड किया है। ये मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी और दो हरी मिर्च ली हैं, इनको फाइनली चॉप करके इसके अंदर डाल दिया है। एक मुट्ठी के बराबर हरा धनिया लिया था, उसको भी इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नींबू का रस भी इसमें डाला है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये पाउडर मसाले हैं तो अच्छी तरह से आलूओं में मिक्स हो जाए। इसको आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से इसके अंदर बहुत अच्छी सी बाइंडिंग होगी, तो वन टेबल स्पून के उतना हम कॉर्नफ्लावर ऐड कर देंगे। कॉर्नफ्लावर डालने के बाद भी हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारा जो भी हमने इसके अंदर मसाले ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। ये देखिएगा सारे मैंने मसाले अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम इसकी बैटर की तैयारी करते हैं, जो कि हमने दो टेबल स्पून मैदा ली है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है इसके अंदर, कलौंजी ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून की उतनी, और half teaspoon red chilli flakes add करेंगे। कलौंजी से बहुत अच्छा लुक आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है, तो ज़रूर ऐड करिएगा। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और थोड़ा पानी डाल के इसको एक बैटर जैसा बना लेंगे। अब हमने इसका बैटर बना लिया है। इस तरह से हमने इतना ही बैटर पतला चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं करना, बस इतना ही रखना है इसको। अब हम इसको भी साइड में रख देंगे। अब हमने जो आलू का जो मिक्सचर बनाया है, अब हम इसको एक शेप देंगे। आपको जो शेप पसंद है आप वो शेप दे लें। मैंने इसको गोल शेप में बनाया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार से ये नाश्ता बनके तैयार होता है। इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। हरी चटनी केचप के साथ आप इसको सर्व करें, बहुत ही मज़े का बनता है ये। अच्छा, ये जो हमने बैटर बनाया है ना, अब हम इस बैटर में इसको डिप करेंगे एक एक पीस को, और फिर हम उसको ऑयल में ऐड कर देंगे। ये कर ये बैटर लगाने से ना ये जो नाश्ता है ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अब देखिएगा साइड एक साइड हो चुकी है, हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। हमने इसको मीडियम फ्लेम पर करना है, हाई फ्लेम पर नहीं करना है। मीडियम फ्लेम पर जब आप फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं ये। सारे ही साइड हमने टर्न कर देना है इसी तरह से, और फ्लेम को हमने मीडियम रखना है।
अब हमने इसको गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है ताकि इसके ऊपर एक बहुत अच्छा सा कलर आ जाए। तब तक हमें इसको फ्राई करना है। जब इसके ऊपर अच्छा सा एक कलर आ जाएगा तब हम इस नाश्ते को बाहर निकाल लेंगे। ये मज़ेदार सा नाश्ता इस तरह से आप जब बनाओगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा खाने में, बहुत ही टेस्टी बना था। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस recipe को। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार सा है ये। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी बना है ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट है, काफ़ी गर्म भी है ये। आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।